तो गाइस के लिए जो हमारी तिकोनी वाली लेस होती है इसको हम अंडर्गाउंड तरीके से यानि कि गुम्सलाई से हम किस तरह से इसको लगा सकते हैं वह हम आज सीखेंगे तो चलिए फिर हम जो है शुरू करते हैं सबसे पहले हमने क्या करना है जिस भी फैब्रिक पर या जिसके भी bottom पर आपने लगानी है जैसे की मैं इस sleeves के bottom पर आप लोगों को लगाकर दिखाउंगी तो आपने क्या करणा है उसके सीधे side और ultra side नहीं निशान लगा लेनी है जैसे ये तो जी हमने दो इंच पर निशान लगा लिया है और अब इन निशानों को मैं इस तरह से ऐसे मिला दूंगी कि तो जी ये वाला जो निशान है आपने वो आपने सीधी तरफ लगाना है कपड़े के इस बात कर आपने भ्यात ध्यान ठीकें अब आपने अपने लेस लेनी है जो हमारी लेस वह मेरेको इस तरह से ऐस तो इसको ऐसे रखना है इसको यहां पर सिलाई लगा लिए जो इसके ट्रेंगल है उसके पास हम ऐसे फिर लगाते जाएंगे ताकि जो हमरे ट्रेंगल भी बहार रहें तो देखिये इस तरह से वने इसलाई लगानी है तो जी हमने ये वाली सिलाई लगा ली है देख सकते हैं आप लोग अब हमने क्या करना है इसको हम ऐसे पलट देंगे और इसको हम ऐसे कर लेंगे ये जो हमारे triangle थे, इनको हम इस तरह से ऐसे बाहर की side कर देंगे, ये देखिए, ऐसे, ये हमारे कुछ इस तरह से ऐसे दिखेंगे, इसको हमने ऐसे बाहर की side कर देना है, बिल्कुल अच्छे से, ये देखिए, ये कुछ इस तरह से जो है हमारे, ऐसे triangle दिखेंगे, ये देख इस तरह से यह आ जाएगा अब हमने क्या करना है यह जो हमारा उपर वाला फैब्रिक है इसको हमने पहले ऐसे डबल फोल्ड करना है इस तरह से मतलब एक पतला फोल्ड करना है ऐसे और फिर इसको हमने इसके उपर इस तरह से रख कर और यहां पर हमने जो है सिलाई लगानी है बिल्कुल मतलब जो हमारे ट्रेंगल्स हैं उनसे मिलाकर हमने इस तरह से ऐसे सिलाई लगा ली है इसको पहले पत्पला फोल्ड और फिर इस तरह से ऐसे इस ट्रेंगल्स के उपर तो जी हमारी येवली सिलाई भी लग गई है अब हम यहां पर एक कच्ची सिलाई लगा देंगे यह देखें यह हमारा बैक साइड है यहां पर हम बाद में तुर्पाई कर देंगे और फिर हम यह वली सिलाई खोल देंगे और यह हमारा फ्रेंट साइड है देख सकते हैं आप लोग कितनी फिन beiden में ढ़ा आप में वाधि लगा सकते हैं की पर लगा सकते हैं और Schnag dire चाहिए रिखिक एकड़ वीडियो को लाइक करियेका और श्येर करीएगा तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब टक के लिए अल्रह क्या प्स